भादों से पहले bihar की राजनीति में भगदड़ मचने वाला है और अगले अड़तालीस घंटे के अंदर कुछ भी हो सकता है। हालांकि सभी पार्टियां अपने अपने तरीके से दावे कर रही है। भारतीय जनता पार्टी के जो प्रदेश के बड़े नेता हैं वो दिल्ली रवाना हो चुके हैं और जनता दल यूनाइटेड के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह लगातार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से सलाह मशवरा कर रहे हैं। उन सब चीज़ों से अलग हट करके एक बात जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि इस सियासत में अगर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार फिर से नए साथी की तलाश में बीजेपी का साथ छोड़ देते हैं और अगर वो फिर से लालू प्रसाद यादव या सोनिया गांधी के साथ जाते हैं तो क्या रणनीति उनकी होगी। इसलिए कि जहां विपक्ष लगातार केंद्र सरकार पर इस बात को लेकर के हमलावर है कि नाजायज़ तरीके से सीबीआई, ईडी का इस्तेमाल किया जा रहा है, तो शायद सियासी तौर पर नीतीश कुमार को भी इस बात का खौफ सता रहा होगा कि कहीं ऐसी स्थिति बने कि हम बीजेपी का साथ छोड़ चले और हम पर कोई दूसरी सियासी मुसीबत आन न पड़े। लेकिन उन सब चीज़ों से अलग हट करके जो जानकार हैं वो ये बताते हैं और ख़ास तौर से news four nation ने जब संपर्क साधने का प्रयास किया तो नीतीश कुमार के बहुत ही करीबी एक शख्स ने अपना नाम न बताने की शर्त पे ये कहा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अपने पद से इस्तीफ़ा नहीं देंगे, बल्कि गठबंधन तोड़ लेने की ऐसी सियासी चाल चलेंगे कि इस एक अन्य मार्ग से बस चंद कदम की दूरी पर वो राजभवन पहुंचेंगे और गवर्नर साहब से ये गुजारिश करेंगे कि बीजेपी कोटे के जो भी मंत्री हैं उन्हें हमारी कैबिनेट से बर्खास्त कर दिया जाए। इसलिए कि इस वक्त गवर्नर भारतीय जनता पार्टी के बहुत ही करीबी माने जाते हैं, ऐसा विपक्ष का इल्ज़ाम शुरू से रहा है। लेकिन सियासी चाल पर अमित शाह की जो चाल है वो भारी न पड़ जाए, इसको लेकर के भी जनता दल यूनाइटेड लगातार सलाह मशवरा कर रहा है और अपनी पार्टी नेताओं के साथ एक अन्य मार्ग में मीटिंग का दौर शुरू होने वाला है। जो उनके सोलह मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं और जो भी विधायक हैं उनके साथ सलाह मशवरा होगा कि अगर हमें आरजेडी के साथ जाना हुआ, यानी बीजेपी को अगर हम अलविदा कहते हैं तो हम पर कोई सियासी संकट ना आए, यानी जो खुशी का मौका होगा कि भारतीय जनता पार्टी का साथ छोड़ करके महागठबंधन के साथ हम नए राह पे चल पड़े तो शायद मुसीबत आ जाए। इसलिए जानकारों का ये मानना है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पिछली बार की तरह मुख्यमंत्री पद से इस्तीफ़ा नहीं देंगे, बल्कि गवर्नर साहब के सामने जाकर ये सिफारिश करेंगे कि बीजेपी कोटे के जो भी मंत्री हैं उन्हें हमारी कैबिनेट से हटा दिया जाए। और जब ये तलखियाँ सामने आएंगी तो भारतीय जनता पार्टी का यूं ही साथ छूट जाएगा। यानी इसे सियासत में कहा जाए कि सांप भी मर जाए और लाठी भी बच जाए। गांव की ये कहावत नीतीश की सियासत पर सादिक आ सकती है।
और ये उस सूरत में होगा कि जब भारतीय जनता पार्टी यानी NDA का साथ छूट जाए। हालांकि अमित शाह ने जब patna आने के बाद ये कहा कि हम नीतीश कुमार को ही अगला मुख्यमंत्री मानते हैं, यानी अगला जो चुनाव होगा उसमें नीतीश ही हमारे नेता होंगे, लेकिन हालात कुछ ऐसे बदले कि सियासी गलियारों में भगदड़ सी मच गई और आज आर जे डी ने अभी अपने सभी प्रवक्ताओं को हटा दिया है। यानी अब आर जे डी की जो ज़बान है, आर जे डी की जो भाषा है, आर जे डी की जो बातें हैं, वो जगदानंद के ज़बान के हवाले हैं। यकीनन ये बात लालू प्रसाद यादव ने उन्हें कही होगी कि आप अपनी जो सुलझी नपी तुली ज़बान है उससे ही बात करें। हालांकि जे डी यू के भी कई नेता ने शाम होते होते तक ये तक कह दिया कि सरकार पर कोई संकट नहीं है, लेकिन जो सरकार एक अन्य मार्ग में बैठे हैं वो सुबह जनता के दरबार में थे, अब तक खामोश हैं। सियासी तौर पर नीतीश कुमार का कोई जोर नहीं है, ऐसा लोग मानते हैं, लेकिन हम ये बताना चाहते हैं कि एक अन्य मार्ग से बस चंद कदम की दूरी पर राजभवन है, जहां मुख्यमंत्री को गठबंधन तोड़ लेने के लिए दो मिनट का भी वक्त नहीं लगेगा। यहां से चहलकदमी करते हुए वो राजभवन जाएंगे और फिर वो हो जाएगा जो भादों में भगदड़ मचने जैसा है। आर जे डी के लोग भी बोलने के लिए तैयार नहीं हैं, लेकिन आने वाला जो अड़तालीस घंटा है वो bihar की सियासत के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। तो कुल मिलाकर के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पिछली बार की तरह इस बार इस्तीफा नहीं देंगे, बल्कि ऐसा करने वाले हैं सिर्फ इसलिए कि भारतीय जनता पार्टी कहीं अपने सियासी जाल में उन्हें फंसा न ले। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार गवर्नर के सामने ये सिफारिश कर देंगे कि बी जे पी कोटे से जितनी भी मंत्री हैं उन्हें हटा दिया जाए, और जब खेल बिगड़ेगा तो नया खेल शुरू होगा और शायद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को फिर दोबारा शपथ लेने की नौबत ना आए और उनके कैबिनेट में विस्तार हो जाए। जो नए साथी आएंगे वो उनके कैबिनेट में राज्य के विकास के लिए नया फैसला लेंगे। तो कुल मिलाकर के मुख्यमंत्री नीतीश को bihar का चाणक्य कहा जा सकता है और इतनी तपिश में एक राज्य का चाणक्य मुल्क के चाणक्य को मात देने के फिराक में है। सियासी तौर पर अभी कुछ भी क्लियर नहीं है, लोग परेशान हैं, लोग अपना अपना आकलन लगा रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी के सभी नेताओं को खामोश रहने की हिदायत दी गई है। शाहनवाज हुसैन, संजय जायसवाल जैसे बड़े नेता दिल्ली तलब कर लिए गए हैं और यहीं एक अन्य मार्ग में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के साथ उनकी पार्टी के लोग बैठ के मंथन करेंगे। आगे की क्या रणनीति होगी इससे कोई भी वाकिफ़ नहीं है, लेकिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार सियासी चाणक्य है। क्या होगा, NDA में सब कुछ ठीक ठाक रहेगा या नई सरकार, नए रास्ते होंगे? एक अन्य मार्ग से चार कदम की दूरी पर मुख्यमंत्री राजभवन पहुंचेंगे और फिर वही होगा जिसका लोग अंदाज़ा लगा रहे हैं। लेकिन हो सकता है कि इन सारे अंदाज़ों को नीतीश कुमार धराशायी कर दे, इसलिए कि सियासत के मैदान में Bihar में उनसे बड़ा कोई खिलाड़ी नहीं है। वो बोलते कुछ भी नहीं है और कर वो जाते हैं, जिसके बाद लोग चर्चा करते हैं कि नीतीश होना आसान नहीं है। सहयोगी गौतम कुमार के साथ Seema Akhtar, news four nation, Patna.